नमस्कार, मैं doctor Richa Tikariha, assistant professor, department of zoology, government DB girls PG college, Raipur. आज मैं पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय के M Sc zoology fourth semester के पेपर फोर्थ से Unit II के एक टॉपिक composite fish culture पे आपको कुछ जानकारी देने जा रही हूँ। सबसे पहले हम ये समझ लें कि composite fish culture होता क्या है। इंडिया वर्ल्ड में एक्वाकल्चर में दूसरे नंबर पर आता है। मतलब यहाँ बहुत तरह की एक्वेटिक एनिमल्स का कल्चर किया जाता है, जिसमें से फ़िश भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एनिमल है। Fish culture इंडिया में ट्रेडिशनली काफ़ी पुराने समय से किया जा रहा है और आजकल इसमें टेक्नोलॉजी का भी साथ मिल गया है। Composite fish culture जो है, ये जब हम अलग-अलग स्पीशीज़ की कल्टीवेबल फिशेस जिनकी फीडिंग हैबिट जो है अलग होती है, इनको एक ही पॉन्ड में या एक ही वाटर बॉडी में एक साथ कल्चर करते हैं या स्टॉक करते हैं, तो इसको हम composite fish culture कहते हैं। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि अलग-अलग तरह की अलग-अलग स्पीशीज़ की कंपेटेबल फिशेस को एक साथ कंबाइंड या मिक्स्ड फार्मिंग करना ही पॉलीकल्चर या मिक्स्ड fish culture या composite fish culture कहलाता है। इसके पीछे प्रिंसिपल क्या होता है? तो जैसे हमको पता है कि जो फास्ट ग्रोइंग कंपेटेबल फिशेज़ हैं, इन जिनके इकोलॉजिकल निचेस, जिनके हैबिटेट अलग-अलग हैं या जो अलग-अलग जगहों में पाई जाती हैं, इनको जब हम एक साथ कल्चर करते हैं तो हमको मैक्सिमम प्रोडक्शन भी मिलता है, साथ ही जो अवेलेबल फूड है उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन हो सकता है। और ये स्टॉकिंग इस तरह से की जाती है कि वेजिटेटिव पीरियड के एंड पे हमको सभी स्पीशीज़ के जो मार्केटेबल फिशेज़ हैं वो अवेलेबल हो जाती हैं। पॉन्ड डेप्थ के अकॉर्डिंग तीन अलग-अलग जोन में डिवाइड किया जाता है। अपर सरफेस जोन, जो अपर अपर जोन होता है उसे हम सरफेस जोन कहते हैं, बीच में होता है कॉलम जोन और सबसे नीचे की तरफ होता है bottom zone. Composite fish culture में हम जब फ़िश का सिलेक्शन करते हैं तो हमको उनकी फीडिंग हैबिट को ध्यान में रखना पड़ता है, मतलब वो किस जोन में मिलने वाली फ़िश है इस बात का ध्यान रखना बहुत आवश्यक होता है।
जैसे जब हम जो फिशेज़ लेते हैं, जैसे हम एग्जांपल से समझ लें कि अगर हम कतला कतला, लेबियो रोहिता और सिराइनस मृगला इन तीन फिशेज़ को एक साथ कल्चर कर रहे हैं तो कतला कतला जो है ये सरफेस फीडर होती है, मतलब ये सरफेस पर ही फीड करती है। लेबियो रोहिता जो कॉलम फीडर है पॉन्ड के मिडिल सरफेस पे फीड करती है और सिराइनस मृगला जो है ये बॉटम फीडर होती है जो पॉन्ड के बॉटम एरिया में पाई जाती है। तो ये तीन तरह की फिशेज है जो तीन अलग अलग जोन में मिलती हैं और ये तीन अलग अलग जोन के फूड को यूटिलाइज़ करती हैं। अगर हम सिंगल स्पीशीज़ या मोनोकल्चर करते हैं तो हम केवल एक ही एरिया के फूड को यूटिलाइज़ करते हैं, मतलब जो पॉन्ड का पूरा अवेलेबल फूड है या जो अवेलेबल एरिया है उसको, उसका प्रॉपर एक्सप्लॉयटेशन नहीं हो पाता है और इसलिए फ़िश प्रोडक्शन जो है वो या जो यील्ड है वो हमको कम प्राप्त होता है। तो composite fish culture करने का ऑब्जेक्टिव, इसका उद्देश्य ये है कि हमको ज़्यादा से ज़्यादा फ़िश प्रोडक्शन या ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम यील्ड प्राप्त हो सके। दूसरा, जो अवेलेबल नीचेज़ हैं या जो जिस भी तरह की फूड सप्लाई है उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो सके। फिशेस जो हैं ये इकोलॉजिकल डिसबैलेंस क्रिएट ना करें और ना ही एक दूसरे को हार्म पहुंचाएं। फिशेस के बीच में किसी तरह का कंपटीशन ना हो, बल्कि वो एक दूसरे के ग्रोथ पर या प्रोडक्शन पर बेनिफिशियल इन्फ्लुएंस डालें। जैसे कि जो ग्रास कार्प है ये एक्वेटिक वेजिटेशन को कंज्यूम करती है और प्लांट टिश्यू को कन्वर्ट करती है फ़िश फ्लैश में, लेकिन इसका जो एक्सक्रीटा है ये पॉन्ड को पॉन्ड में फर्टिलाइज़र की तरह यूज़ किया जाता है दूसरी फ़िश स्पीशीज़ के द्वारा। कुछ स्पीशीज़ जो जो कल्चर की जाती हैं वो पॉन्ड के वाटर क्वालिटी को मेंटेन करने में बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। जैसे कि ये मछलियाँ वेस्ट जो एक्यूमुलेट हो जाता है पॉन्ड में उस पर फीड करती हैं। इसका एग्जाम्पल है कॉमन कार्प और मृगल। ये दोनों फिशेस जो हैं ये ग्रास कार्प और सिल्वर कार्प के फीकल मैटर पे फीड करती हैं, जिसमें कि बहुत अधिक मात्रा में अनडाइजेस्टेड प्लांट मैटर पाया जाता है। तो इस तरह से ये पॉन्ड के वाटर क्वालिटी को इम्प्रूव करने में हेल्प करती हैं। आजकल जो कॉम्बिनेशन यूज़ किया जा रहा है फ़िश स्पीशीज़ कल्चर में, वो उसमें एक या दो स्पीशीज़ जो है वो मेन स्पीशीज़ की तरह यूज़ की जाती हैं और बाकी जो है वो सब्सिडियरी कंपेटेबल स्पीशीज़ के रूप में पाई जाती हैं।
इसके Composite fish culture से प्रोडक्शन जो है ये पाँच से आठ गुना बढ़ जाता है मोनोकल्चर के कंपैरिजन में। अब अगर हम इसकी हिस्ट्री देखें तो Composite fish culture जो है ये बेसिकली दो कंट्रीज़ में काफ़ी पुराने समय से किया जा रहा है, जिनमें है चाइना और इंडिया। और इन दोनों कंट्रीज़ में ये ट्रेडिशनल मेथड से की जाने वाला, किया जाने वाला fish culture है। नेचुरल कंडीशन से जब फार्मर्स फ़िश सीड कलेक्ट करते हैं कार्प फिशेस की, तो जब उनको एक साथ रखा जाता है उस स्टेज में ये आइडेंटिफाई करना काफ़ी मुश्किल होता है कि वो कौन सी कार्प फ़िश की अर्ली स्टेज है। तो तब फिंगरलिंग स्टेज आने तक सभी कार्प फिशेस के फिंगरलिंग्स को एक साथ रखा जाता है। और इस दौरान जो फार्मर्स हैं उन्होंने देखा कि जो अलग-अलग तरह की कार्प स्पीशीज़ हैं इन सब में फीडिंग हैबिट अलग-अलग तरह की पाई जाती है और इस तरह से ये नेचुरल फूड जो उनको अवेलेबल हो रहा है उसको वो प्रॉपरली यूज़ कर रहे हैं और ये एक तरह से बेनिफिशियरी प्रैक्टिस है। तो इस आधार पर उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन प्राप्त करने के लिए Composite fish culture या मिक्स्ड कल्चर को अपनाया। ग्लोबल स्टेटस अगर हम इसका देखें तो मोस्ट एशियन कंट्रीज़ और जो फार ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं इनमें fish culture चाइनीज़ सिस्टम पर ही अपनाया गया है, जिसमें कि थोड़े बहुत मॉडिफिकेशन भी किए गए हैं जो लोकल डिमांड के आधार पर हैं। इनमें चाइनीज़ चाइनीज़ कल्चर में चार मेन स्पीशीज़ यूज़ की जाती हैं चाइनीज़ कार्प की, और इंडिया में एक्वाकल्चर का 85% जो है ये कार्प Composite culture से ही आता है। अगर हम Chinese Composite fish culture में जो फ़िश स्पीशीज़ यूज़ की जाती हैं उनका कॉम्बिनेशन देखें तो यहाँ पर चार तरह के बेसिकली जो फिशेज़ यूज़ की जाती हैं वो हैं grass carp, silver carp, grass carp जो कि माइक्रो वेजिटेशन पे फीड करती है, सिल्वर कार्प जो कि प्लैंकटॉन पे फीड करती है और मेनली फाइटोप्लैंकटॉन पे, बिग हेड जो माइक्रोप्लैंकटॉन पे फीड करती है, ब्लैक कार्प जो कि स्नेल्स और दूसरे मोलस्क पे फीड करती है और बॉटम में पाई जाती है।
मड कार्प ये डेट्राइटस पे फ़ीड करने वाली फ़िश होती है। तो इस तरह से ये जो फिशेज़ हैं, इनका combination Chinese composite fish culture में यूज़ किया जाता है। कभी कभी इनमें ओमनिवोरस कॉमन कार्प को भी ऐड कर दिया जाता है, जो कि पॉन्ड में स्केवेंजर की तरह काम करती है। मॉडर्न पॉलीकल्चर सिस्टम में बहुत सारी दूसरी स्पीशीज़ को भी ट्रेडिशनल कॉम्बिनेशन के साथ यूज़ किया जा रहा है, जैसे तिलापिया है, वुचुंग फ़िश है, crucian carp, red eye, white armour bream, snake head और मैरिएड्रीन फ़िश। इंडिया में जो कॉम्बिनेशन यूज़ किया जाता है उसमें दो तरह की कार्प फिशेज़ ली जाती हैं, इंडिजिनस कार्प फिशेज़ और exotic carp fishes. Indigenous carp fishes जो कि इंडिया में पाई जाती हैं, लोकली अवेलेबल होती हैं, और एग्जॉटिक स्पीशीज़ वो फिशेज़ हैं जो कि बाहर से लाई गई हैं। तो इसमें हम सिक्स फिशेज़ को एक साथ कल्चर करते हैं, जिसमें से तीन इंडिजिनस कार्प हैं, कतला कतला जो कि सरफेस फीडर होती है, लेबियो रोहिता जो कॉलम फीडर है, और सिराइनस सिरोसस जो कि बॉटम फीडर है। इसी तरह से एग्जॉटिक स्पीशीज़ में सिल्वर कार्प, ग्रास कार्प और कॉमन कार्प को यूज़ किया जाता है। कॉमन कार्प को पॉलीकल्चर सिस्टम में लेट नाइनटीन फिफ्टीज़ में ऐड किया गया था या इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन ये इंडियन मार्केट में बहुत ही कम प्रेफर की जाने वाली फ़िश है। अब हमें composite fish culture करने के लिए जो मेथडोलॉजी यूज़ करनी पड़ती है उसमें सबसे पहले हमें साइट सिलेक्शन करना होता है, मतलब जहाँ हमें composite fish culture करना है, जहाँ हमें पॉन्ड बनाना है, पहले उस जगह का चुनाव करना पड़ता है। तो उसके लिए हमें तीन बातों का बहुत अधिक ध्यान रखने की आवश्यकता है। इकोलॉजिकल फैक्टर्स जैसे कि location, topography, soil suitability, water quality and quantity, hydrological and meteorological factors. दूसरा है बायोलॉजिकल फैक्टर जिसमें कि स्पीशीज़ सिलेक्शन, प्रेडेटर और डिजीज़ कंट्रोल आते हैं। और तीसरा है इकोनॉमिकल एंड सोशल फैक्टर जिसमें टाइप ऑफ फैसिलिटी जैसे कि marketing, safety, security and social consideration, इन सबको शामिल किया जाता है। अब अगर हमने साइट सेलेक्ट कर लिया है तो वहाँ पर हमें पॉन्ड बनाने की आवश्यकता होगी। पॉन्ड के लिए हमें एरिया हमेशा पॉइंट फाइव से टू हेक्टेयर आइडियल माना गया है, लेकिन हम पॉइंट ज़ीरो टू हेक्टेयर का पॉन्ड भी बना सकते हैं।
डेप्थ जो है पॉन्ड की ये 1.5 से 2 मीटर होनी चाहिए, पीएच 7.5 से 8.5 के बीच होना चाहिए, डिज़ोल्व ऑक्सीजन 5 ppm से अधिक होना चाहिए, सैलिनिटी मॉडरेट होनी चाहिए और सॉइल जो है ये क्लेई लोमी सॉइल होना चाहिए जिसकी लो परमिएबिलिटी और हाई फर्टिलिटी होती है। इस सॉइल में 20 से 45 percent sand, 15 to 23 percent silt और 27 टू 40 परसेंट क्ले होता है। अब अगर आपके पास एग्जिस्टिंग पॉन्ड है, मतलब पहले से अगर आपके पास पॉन्ड अवेलेबल है तो उसे आपको डीसिल्टिंग करनी पड़ेगी। शैलो पॉन्ड है तो उसे डीपनिंग, उसको गहरा करना पड़ेगा। अगर आपके पास पॉन्ड नहीं है तो नए पॉन्ड आपको बनाने पड़ेंगे। जो मार्जिनल एरियाज़ हैं वाटर बॉडीज़ के, इनको इम्पाउंडमेंट करना पड़ेगा इनका, और जो इम्बैंकमेंट है इसे या तो रिपेयरिंग करनी पड़ेगी या कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा। अगर इनलेट आउटलेट प्रॉपर नहीं है तो उनका भी कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। इनके अलावा और भी बहुत सारे सिविल स्ट्रक्चर्स, बहुत सारे और भी काम होते हैं, जैसे सिविल स्ट्रक्चर्स है, वॉचमैन शेड बनाना है, pump set, water supply arrangement, electricity supply arrangement, ये सबको आपको रिक्वायरमेंट के आधार पर या डिमांड के आधार पर बनाने की आवश्यकता होती है। अब सेकेंड स्टेज है पॉन्ड मैनेजमेंट। अगर आपने पॉन्ड बना लिया है तो अब उसे मैनेज करने की आवश्यकता होगी। इसे भी हम तीन स्टेज में कर सकते हैं, pre stocking operation, stocking operation and post stocking operation. Pre stocking operation में फ़िश को स्टॉक फ़िश को पॉन्ड में इंट्रोड्यूस करने के पहले हमें बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे जिसके कारण फ़िश का मैक्सिमम सर्वाइवल और प्रॉपर ग्रोथ हो सके। तो इसके लिए हमें इम्बैंकमेंट की रिपेयरिंग, रिमूवल ऑफ वीड या removal of undesirable aquatic biota या correction of physicochemical properties of water and soil, इन सब बातों का ध्यान रखना पड़ता है। Control of noxious aquatic vegetation के लिए हम या तो पॉन्ड की डेप्थ को इंक्रीज़ कर दें या मैनुअली, मैकेनिकली, केमिकली या बायोलॉजिकली हम इसे रिमूव कर सकते हैं। स्मॉल पॉन्ड अगर है तो उसमें मैनुअल क्लियरेंस जो है वीड का, ये इकोनॉमिकल होता है। अब नेक्स्ट स्टेज में हमको जो फ़िश एनिमीज़ हैं इनका इरेडिकेशन, मतलब इनको पॉन्ड से अलग करने की आवश्यकता होगी। तो इसके लिए या तो हम पॉन्ड की ड्रेनिंग करें, पॉन्ड को पूरी तरह से खाली करके फिर उसमें सारे एनिमल्स को रिमूव करके फिर पॉन्ड प्रिपेयर करें, या रिपीटेडली हम नेटिंग करते रहें जिससे कि जो फ़िश एनिमीज़ हैं वो हम रिमूव कर सकें।
कंप्लीट रिमूवल जो है इसके लिए हम पीसीसाइड्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो पीसीसाइड्स हैं ये जो कि पैरासिटिक फिशेज़ हैं या जो इन्वेसिव फिशेज़ हैं, इन सबको रिमूव करने के लिए करेंगे। इसमें हम डेरिस पाउडर यूज़ कर सकते हैं, पर केमिकल यूज़ करने से बचने के लिए हम जो इंडिजिनस प्लांट ओरिजिन के पेस्टिसाइड्स हैं इनका भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें बहुत सारी वैरायटीज़ हैं अलग अलग प्लांट्स की जिनके बार्क, रूट, फ्रूट और सीड को हम यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा महुआ ऑयल केक जो है ये भी हम पेस्टिसाइड के रूप में यूज़ कर सकते हैं। तो ये पेस्टिसाइड के साथ साथ ये ऑर्गेनिक मैन्योर के रूप में भी काम आता है। नेक्स्ट स्टेज में हमें लाइमिंग करने की आवश्यकता होती है। तो इसके लिए हम ground lime stone, calcium bicarbonate या स्लेक्ड लाइम, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड या क्विक लाइम, कैल्शियम ऑक्साइड, इन सबको पॉन्ड बॉटम में और सरफेस में स्प्रेड करके यूज़ कर सकते हैं ताकि वाटर और सॉइल का पीएच लेवल जो है वो करेक्ट किया जा सके और इसके साथ ही साथ जो पॉन्ड के लिए प्रॉपर सिचुएशन है उसे मेंटेन किया जा सके। तो इसके लिए हम सिक्स पॉइंट फाइव से नाइन पीएच जो है ये सॉइल वाटर के लिए आइडियल माना गया है और इसके इम्प्रूवमेंट के लिए या पीएच को प्रॉपर बनाए रखने के लिए हमें लाइम जो यूज़ करना है, अगर सॉइल पीएच फाइव से सिक्स पॉइंट फाइव के बीच है, मतलब ये सॉइल टाइप मॉडरेट एसिडिक है, तो इसके लिए हम one thousand kilogram per hectare per year lime का यूज़ करेंगे। अगर सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव मतलब कि नियर न्यूट्रल पीएच है, तो इसके लिए हम five hundred kilogram per hectare per year lime use करेंगे। और अगर माइल्डली अल्कलाइन सॉइल है, जैसे सेवन पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फाइव पीएच है, तो इसके लिए हम दो सौ kilogram per hectare per year lime का यूज़ करेंगे और इसे हम इंस्टॉलमेंट में यूज़ करते हैं। फर्टिलाइजेशन या मैन्योरिंग, अगर प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करना है तो इसके लिए हमें पॉन्ड का फर्टिलाइजेशन या मैन्योरिंग करने की आवश्यकता होगी। तो इसके लिए हम ऑर्गेनिक कार्बन कंटेंट जो है उसे मैन्योर के रूप में यूज़ करते हैं। Organic carbon content of the soil अगर लेस देन ज़ीरो पॉइंट फाइव है तो हमें कैटल डंग जो है ये बीस हज़ार kilogram per hectare per year use करना है। अगर ये पॉइंट फाइव से वन के बीच है तो फिफ्टीन थाउजेंड और अगर ये वन पॉइंट ज़ीरो से ज़्यादा है तो इसके लिए हमें ten thousand cattle dung per K G per hectare per year use करने की आवश्यकता होगी।
सेकेंड है स्टॉकिंग ऑपरेशन। अब जब हमने पॉन्ड में प्री स्टॉकिंग ऑपरेशन कर लिए हैं और हमारा पॉन्ड पूरी तरह से तैयार हो चुका है तो हम यहाँ पर फ़िश स्पीशीज़ जो है उसको इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें स्पीशीज़ का सिलेक्शन करना होगा। ह्यूट के according choice of species as the first biological element for increasing fish production. तो हमें इस समय इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि जो फ़िश हम सेलेक्ट कर रहे हैं वो हमारे प्रोडक्शन में कितनी यूज़फुल होगी। सेकेंड है stocking density and species ratio. तो स्टॉकिंग डेंसिटी हमारे पॉन्ड के साइज़ के अकॉर्डिंग हमको डिसाइड करना पड़ेगा और स्पीशीज़ का रेशियो जो है ये भी। तो इसके लिए हम ये फार्मूला यूज़ कर सकते हैं, number of fishes to be use to be stocked per unit area is equal to total expected increase in weight plus mortality divided by expected increase of weight of individual fish. अब इस स्टॉकिंग ऑपरेशन के बाद पोस्ट स्टॉकिंग ऑपरेशन में हमें जिन बातों का ध्यान रखना है, पहला है सप्लीमेंट्री फीडिंग। नेचुरल फूड के अलावा हमें सप्लीमेंट्री फूड देने की भी आवश्यकता पड़ सकती है। तो यहाँ पर जो हम फूड फूड अवेलेबल कराते हैं ये पर हेक्टेयर में जो हम देंगे वो amount of food to distribute per hectare is equal to growth per hectare due to artificial feeding into feed conversion rate. इस आधार पर हम सप्लीमेंट्री फीड दे सकते हैं। सेकेंड है हार्वेस्टिंग एंड मार्केटिंग। जब फ़िश पूरी तरह से डेवलप हो जाती है, पूरी तरह से तैयार हो जाती है, ग्रोथ कंप्लीट हो जाती है, तब हार्वेस्टिंग की जाती है और जनरली ये फर्स्ट ईयर के एंड पे की जाती है, जब फिशेज़ एवरेज वेट 800 ग्राम से 1.25 केजी की हो जाती हैं। With proper management and production of 4 to 5 ton per hectare can be obtained in a year. Pond sanitation, इसमें हमें पॉन्ड वाटर में एरेशन का प्रॉपर ध्यान रखना पड़ता है। Water replenishment and netting are measure taken to counteract period of oxygen depletion. तो किसी भी तरह से पॉन्ड में हाइजीनिक कंडीशन या जो सैनिटेशन है वो डिस्टर्ब ना हो, इस बात का हमें ध्यान रखना होता है। Fish disease and their control. जब फ़िश हम कल्चर करते हैं तो उस समय फिशेज़ के अफेक्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो जो अफेक्टेड फ़िश है उन्हें उन्हें हमें ट्रीट करने की आवश्यकता होती है और इसके लिए हम potassium permanganate two M G per hundred M L या common salt three gram per hundred M L या कॉपर सल्फेट 50 ग्राम पर 100 ml इसे हम यूज़ कर सकते हैं, जो कि सभी तरह के बैक्टीरियल और फंगल डिजीज़ में काम आते हैं। साथ ही साथ हम गैमेक्सिन सॉल्यूशन 3 ग्राम पर 100 ml इसे भी फ़िश लाइस इन्फेक्शन के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब हम देखते हैं composite fish culture के क्या क्या एडवांटेज हैं और क्या क्या डिसएडवांटेज हैं। तो एडवांटेज सबसे बड़ा तो यही है कि हम इसमें अलग अलग तरह की स्पीशीज़ की फ़िशेज़ को एक साथ कल्चर कर सकते हैं और जो फूड अवेलेबल होता है पॉन्ड में उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कर सकते हैं और फ़िश यील्ड को इंक्रीज़ कर सकते हैं। डिसएडवांटेज ये है कि हमें गुड क्वालिटी सीड अवेलेबल नहीं हो पाते या आ, कुछ वैरायटीज़ जो हैं ये केवल हमको मानसून सीज़न में ही अवेलेबल हो पाती हैं। तो हम अंत में ये कह सकते हैं कि जो पॉलीकल्चर या composite fish culture जो है ये मोनोकल्चर के कंपैरिजन में काफ़ी बेहतर ऑप्शन है, क्योंकि इसमें बेटर न्यूट्रिएंट यूटिलाइजेशन होता है, बेटर सॉइल यूटिलाइजेशन होता है। तो इस तरह से हम composite fish culture के द्वारा फ़िश प्रोडक्शन को मैक्सिमम प्राप्त कर सकते हैं। Thank you.